वाक्यांश के लिए एक शब्द। पहला है, जो इंद्रियों का दमन न कर सके उसे कहते हैं विषयासक्त। जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा हो सके या गाय को चराने का स्थान गोचर। विशेष लक्षणों से युक्त विलक्षण। जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो कानिन। जिसकी आशा न की गई हो अप्रत्याशित। ईश्वर में विश्वास रखने वाला आस्तिक आस्तिक ईश्वर में विश्वास रखने वाला आस्तिक, ईश्वर में विश्वास नहीं रखने वाला नास्तिक। पसीने से उत्पन्न होने वाला स्वेदज या प्रस्वेद, जो मांस ना खाता हो निरामिष, जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु, जहाँ खाना मुफ़्त में मिलता हो, सदाव्रत या सदाव्रत, जो कुछ नहीं जानता, अनभिज्ञ या अज्ञ, धरती और आकाश के बीच का स्थान अंतरिक्ष, जो गणना के योग्य हो अगणनीय, मन की बात जानने वाला अंतर्यामी, जिसे बुलाया न गया हो अनामंत्रित, बिना बुलाए आ जाए अनाहुत, प्रिय वचन बोलने वाली मृदुभाषणी या प्रियंवदा, जिसको जीता न जा सके अजय, जिस जिसको जीतने वाला कोई सत्व न पैदा हो अजात शत्रु, जो बहुत आगे तक की बात सोच कर काम करता हो दूरदर्शी, जो मृत्यु के मुख में आने को है मरणासन, बहुत दिनों तक स्मरण रखने योग्य स्मरणीय, जिसके आर पार न देखा जा सके पारदर्शी, भूत वर्तमान और भविष्य को जानने वाला त्रिकालदर्शी, जिस पर किसी ने अधिकार कर लिया हो अधिकृत, वह जिसका शोषण किया जाए शोषित, जिसको भूमि के अंदर की जानकारी हो भूगर्भवेत्ता, किसी कार्य के लिए दी जाने वाली आर्थिक सहायता अनुदान, जिस वर की शादी दूसरी बार हो रही हो उसे दुहाजू कहते हैं, जिसका पति छोड़कर चला गया हो परित्यक्ता, जिसकी जीविका का निश्चित स्रोत न हो आकाशव्रती, जो मोक्ष का इच्छुक हो मोक्षु, जिसको किसी का भय न हो निर्भय, जो दान पर चलता हो दानव्रती, जो अवैध संतान हो जारज, जो बाएँ हाथ से जो बाएँ हाथ से कार्य करता हो सब्यसाची या डेबरा, जो बाएँ हाथ से कार्य करता हो सब्यसाची या डेबरा, ऐसी जीविका जो आकस्मिक हो आकाशव्रती, जिसे भले बुरे का ज्ञान न हो अविवेकी, जिसे वाणी व्यक्त न कर सके अवर्णनीय, वह नायिका जो अपने पति के प्रदेश में होने के कारण दुखी है वियोगिनी। कुछ समय के लिए नियुक्त किया गया तदर्थ आधी अवधि तक काम करता है उसे कहते हैं अर्धकालिक। आधी अवधि तक काम करना अर्धकालिक कहलाता है। जीवन का एक अंश को लेकर लिखा गया प्रबंध काव्य खंड काव्य कहते हैं उसे। बड़ा बनने की इच्छा रखने वाला महत्वाकांक्षी।
त्रिकालज्ञ का अर्थ होता है सर्वज्ञ। ऐसा ग्रहण जिससे पूरा सूर्य ढक जाए खगास, जिसे शब्दों में नहीं कहा जा सकता अनिर्वचनीय, गुरु के समीप रहने वाला अंतेवासी, जिसका कभी अंत न हो शाश्वत या सदैव रहने वाला शाश्वत, जिसने प्रतिष्ठा प्राप्त कर ली हो प्रतिष्ठित, जीने की इच्छा जिजीविषा, जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा न किया जा सके अतीन्द्रिय या अगोचर या गोतित। जो इंद्रियों द्वारा न जाना जा सके अगोचर या अतीन्द्रिय, जो किसी से न डरे निर्भय या निडर, जो बूढ़ा न हो अजर, अंडे से जन्म लेने वाला अंडज, जिसका कोई आधार न हो निराधार, प्रयत्न करना जिसका स्वभाव हो प्रयत्नशील या प्रयत्नरत, प्रयत्न करना जिसका स्वभाव हो प्रयत्नशील या प्रयत्नरत, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो सुग्रीव, दो बार जन्म लेने वाला द्विज, जो क्षमा पाने लायक हो क्षम्य, जिसके चार पद हो चतुष्पद, जो अनुकरण करने योग्य हो अनुकरणीय, अच्छी आँखों वाली स्त्री सुनयना, अपनी इच्छा से आचरण करने वाला इच्छाचारी, एक माँ के पेट से उत्पन्न सहोदर, कम खाने वाला अल्पाहारी, जहाँ तक संभव हो यथासंभव, उपकार को न मानने वाला कृतज्ञ कृतज्ञन, उपकार को न मानने वाला कृतज्ञन, कम बोलने वाला मितभाषी, जिसका यश चारों ओर फैला हो यशस्वी, पैर से सिर तक आपाद मस्तक, जिसकी तुलना न की जा सके अतुलनीय अतुल्य, स्वयं उत्पन्न होने वाला स्वयंभू, आकाश को छूने वाला आकाश चुंबी या गगनचुंबी, जिसने मृत्यु पर विजय पाई हो मृत्युंजय, जिसके पास कुछ न हो अकिंचन, जिस पर आक्रमण किया गया हो आक्रांत, जिसकी पत्नी मर गई हो विधुर, जो आँखों के आगे उपस्थित हो प्रत्यक्ष, जो मरने को इच्छुक हो मुमूर्ष, जो मरने को इच्छुक हो मुमूर्ष, युद्ध की इच्छा रखने वाला युयुत्सु, सौ की संख्या शतक, जिसकी संख्या सीमित न हो असंख्य, जिसका कोई आधार न हो निराधार, जो धरती फोड़कर जन्मा हो उद्भिज, सर्दी गर्मी को नियंत्रित किया वातानुकूलित, कठिनाई से होने वाला दुस्साध्य, जो कठिनाई से भेदा या तोड़ा जा सके दुभेद, जो कठिनाई से भेदा या तोड़ा जा सके उसे कहते हैं दुभेग दुभेग। अंगूर की रस से बनाई जाने वाली दवा द्राक्षासव द्राक्ष द्राक्षासव, अंगूर के रस से बनाई जाने वाली दवा द्राक्ष द्राक्षासव द्राक्षासव। जिसके समान दूसरा न हो अप्रतिम या अद्वितीय, जो आभूषण सिर पर धारण किया जाए शीर्षस्थ, हर समय देर से काम करने वाला दीर्घसूत्री, जो परायों का हित चाहता हो परोपकारी, जो व्याकरण जानता हो व्याकरण, जो पहले कभी नहीं सुना गया अश्रुतपूर्व, जो बहुत भाषाएँ जानता हो बहुभाषाविद, जिसको क्षमा न किया जा सके अक्षम, जिस पर मुकदमा चल रहा हो अभियुक्त या प्रतिवादी, पुस्तक की हाथ से लिखी प्रति, मूल प्रति या हस्तलिपि या पांडुलिपि, बारह से सोलह वर्ष की नायिका मुग्धा या किशोरी, जो भेदा या तोड़ा ना जा सके अभेद्य, जंगल में लगी आग दावानल, जिसे वेतन न मिलता हो अवैतनिक, कार्य में संलग्न रहने वाला कर्मठ, जिसका पता सबको है सर्वविदित, जिसका अनुभव किया गया है अनुभूत, बहुत सी भाषाओं को बोलने वाला बहुभाषी, अपनी इच्छाओं से दूसरों की सेवा करने वाला स्वयंसेवक, बातें जो पुस्तक के आरंभ में लिखी आज कही जाएँ प्राग कथन, वह पुरुष जिसकी पत्नी साथ नहीं है विपत्निक, वह पुरुष जिसकी पत्नी साथ है सपत्निक, समान उम्र या वय वाला व्यक्ति समवयस्क, जो कोई वस्तु वहन करता है वाहक, लौट कर आया हुआ प्रत्यागत या प्रत्यावर्ती, जो हमेशा हाथ में तलवार लिए रहता है व्रज प्राणी, जिसने मन को किसी विषय में लगाया हो दत्तचित्त, जिसकी बुद्धि तुरंत सोचने वाली हो प्रत्युत्पन्नमति, जिसकी प्रभा विद्युत की तरह हो विद्युत प्रभ, जो दूसरों के स्थान पर अस्थायी रूप से काम करे स्थानापन्न, जो अत्यंत कष्ट से निवारित किया जा सके दुर्निवार्य, भविष्य में होने वाला भावी या भवितव्य, जो सरोवरों में पैदा हो सरसिज, जो बात बार बार कही जाए पुनरुक्ति, पीछे पीछे चलने वाला अनुगामी, जिसने प्रतिष्ठा प्राप्त कर, कर की हो, जिसने प्रतिष्ठा प्राप्त की हो प्रतिष्ठित, जो छाती के बल गमन करता हो उरग, किसी बात को बार बार कहना थिष्ट पेषण, घुटनों तक जिसकी भुजाएँ हो आजानुबाहु, हाथ की सफ़ाई या चालाकी हस्तलाघव, उपचार के बदले किया गया उपकार प्रत्युपकार, परस्पर एक दूसरे पर आश्रित रहने वाला सहजीवी, जो जन्म लेते ही गिर या मर गया हो आदंडपात, जिसका उल्लंघन कठिन हो दुर्तय, जिसका उल्लंघन कठिन हो दुर्तय, कंजूसी से धन व्यय करने वाला कृपण, अनेक युगों से चला आने वाला सनातन, किसी प्रतियोगी में विजय होने पर दिया जाता है पारितोषिक, संख्य भाव मिश्रित अनुराग को कहते हैं प्रणय। जिसका मन व ध्यान दूसरी तरफ़ हो अन्य मनस्क, जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो इंद्रजीत, अपना उद्देश्य पूर्ण होने पर संतुष्ट कृतार्थ, कुसंगति के कारण चरित्र पर दोष लगाना कलंक, बिना पढ़ा हुआ अंश अपठित। सत्य भाव संख्य भाव मिश्रित अनुराग प्रणय कहते हैं। संख्य भाव मिश्रित अनुराग को प्रणय कहते हैं। जो गणना के अयोग्य हो नगण्य, पानी के नीचे चलने वाला पोत पनडुब्बी, जो इधर उधर विचरता हो यायावर, जन्म से मृत्यु तक आजीवन, रात का दूसरा प्रहर या आधी रात का समय कहते हैं निशीथ। आधी रात का समय निशीथ और रात का दूसरा प्रहर निशीथ और रात का प्रथम प्रहर को प्रदोष कहते हैं। जहाँ धरती और आकाश मिलते से प्रतीत होते हैं क्षितिज। पैर से सिर तक नखशिख, पैर से मस्तिष्क तक आपाद मस्तक।
अन्य से संबंध रखने वाला अनन्य, व्यर्थ ही अधिक व्यय करने वाला अपव्ययी, वह स्त्री जिसका पति आने वाला हो आगमसित पतिका आगमिसित पतिका, हरा भरा मैदान सादुल, अपने पुरुषार्थ पर अरुण रहने वाला स्वावलंबी, जो फूल आधा खिला हो मुकुल, जो बिना अधिकार के भी दूसरों की वस्तु का प्रयोग करे परिभोक्ता, प्राण की रक्षा करने वाला प्राण, दोष या पाप मिटाने हेतु कर्म, प्रायश्चित। दो पर्वतों के बीच की भूमि द्रोण, जिस वस्तु की आकांक्षा हो अभिप्सित, जिस वस्तु की आकांक्षा हो अभिप्सित अभिप्सित या इच्छित, पहनने के योग्य परिधेय, सूर्य की लाली अरुणिमा, जिसने, जिसके केवल दो दंत होते हैं द्विरद, जिसके केवल दो दंत होते हैं द्विरद, अग्रज के विवाह से पूर्व अनुज का विवाह अनुवेश, सूर्य जहाँ से निकलता है, सूर्य जहाँ से निकलता है उदयाचल, जिसे कोई इच्छा न हो निष्पाह, पेट की आग जठराग्नि, समुद्र की आग बड़वाग्नि या बड़वानल, जंगल की आग दवाग्नि, वह स्त्री जिसका पति रात को किसी अन्य स्त्री के पास रह आए खंडिता, जिसे विश्वास दिलाया गया हो आश्वस्त, जिसकी सभी कामनाएँ पूर्ण हो गई हो आप्रकाश या आप्त काम, जिसकी सभी कामनाएँ पूर्ण हो गई हों उसे कहते हैं अप्रकाश या आप्त काम। किसी पुरुष से प्रेम करने वाली अविवाहित स्त्री अनूढ़ा, जो जानवर किसी के देख रेख में ना हो अनेर, जिसका जवाब न दिया गया हो अनिस्तीर्ण, दोपहर के पूर्व का समय पूर्वाह्न, दोपहर के बाद का समय अपराह्न, सूर्योदय से पहले का समय उषा काल या अरुणोदय, जो स्वयं भोजन बनाकर खाता हो स्वयं पाकी, जो आगे की बात सोचता हो भविष्य चेता या गृह सूची, कठिनाइयों से भागने की प्रवृत्ति पलायनवाद, किसी के प्रति उदारता एवं कृपा पूर्वक किया जाने वाला व्यवहार अनुग्रह, जिसमें धैर्य न हो अधीर, रजोगुण वाला राजसिक, सबके समान अधिकार पर विश्वास समाजवाद, ग्रंथ के बचे अंश जो प्रायः बाद में जोड़े जाते हैं परिशिष्ट, शीघ्र आग पकड़ने वाला ज्वलनशील, पत्ते की कुटी पर्णकुटी, जो शंका करने योग्य न हो निशंक, जो नापा जा सके परिमेय या नापनी या नाप्य, जो नापा जा सके परिमेय या नापनी या नाप्य, जो इंद्रिय रहित हो निरिंद्रिय, जिसे कठिनाई से प्राप्त किया जा सके दुष्कर या दुष्प्राप्य, ऊँचे स्वर से उच्चारित ऊर्ध्वोच्चारित, ऊँचे स्वर से उच्चारित ऊर्ध्वोच्चारित, जिसने ऋण चुका दिया हो उऋण, जो सामान्य नियम के विरुद्ध हो अपवाद, ज्ञान नेत्र से देखने वाला अंधा व्यक्ति चाक्षुष, जिसकी कोई सीमा न हो असीम, जिसकी कोई सीमा हो ससीम, जिसका जिसको जाना न, जिसको जाना नहीं जा सकता अज्ञेय।
जो सब कुछ जानता हो सर्वज्ञ, जिसका आदि व अंत न हो अनंत, जो पढ़ना लिखना जानता हो साक्षर, जो व्याकरण अच्छी तरह जानता हो व्याकरण, जो अधिक बोलता हो वाचाल, जिसे अपने कर्तव्य का ज्ञान न हो किंग कर्तव्य मूढ़, जिसे अपने कर्तव्य का ज्ञान न हो किंग कर्तव्य मूढ़, जो कुछ न जानता हो अज्ञ अनभिज्ञ, जो कुछ न जानता हो अनभिज्ञ अज्ञ, जिनका ज्ञान इंद्रियों द्वारा न हो अगोचर, जिसे बुलाया न गया हो अनामंत्रित या अनाहूत, जिसके सिर पर चंद्रमा हो चंद्रशेखर, जो व्यक्ति विदेश में रहता हो प्रवासी, जो युद्ध में स्थिर रहता है युधिष्ठिर, संध्या और रात के बीच का समय गौधूली, अनुचित बात के लिए आग्रह करना दुराग्रह, जिसके समान दूसरा कोई न हो अद्वितीय अप्रतिम, जिसका कोई अर्थ न हो निरर्थक, जो उपकार न मानता हो कृतज्ञ, जो उपकार मानता हो कृतज्ञ, जिसे जीता न जा सके अजय, अच्छे कुल में जन्म लेने वाला कुलीन, जो भू जो भू को धारण करे भूधर, जिस पर अनुग्रह किया गया हो अनुग्रहित, जो किसी पर अभियोग लगाए अभियोगी, जो अवश्य होने वाला हो अवश्यंभावी, जो कानून के विरुद्ध हो अवैध, जो शोक करने योग्य न हो अशोक, जो शोक करने योग्य न हो अशोक या शोच्य, जिस पर चिन्ह लगाया गया हो चिन्हित, जानने की इच्छा जिज्ञासा, जिसके हृदय में ममता न हो निर्मम, जो हमेशा रहने वाला हो शाश्वत या चिरस्थायी, जिसका जवाब न दिया गया हो अनिस्तीर्ण, जिसने ऋण लिया हो अधमर्ण, जिसने ऋण लिया हो अधमर्ण, पूछने योग्य पृष्ठवय, एक स्थान पर टिककर न रहने वाला यायावर, जो पहले था पर अब नहीं है भूतपूर्व, जो कठिनाई से समझने योग्य है दुर्बोध, जो कठिनाई से समझने योग्य है दुर्बोध, पतियुक्त स्त्री सधवा, या जिस स्त्री का पति जीवित है तो उसे सधवा कहते हैं, पतियुक्त स्त्री सधवा, कठिनाई से समझने योग्य दुर्बोध, जो वाणी द्वारा न कहा जा सके अकथनीय, बिना पलक गिराए हुए अपलक या निर्निमेष, बिना पलक गिराए हुए अपलक या निर्निमेष, घुटने तक बाह वाला अजानुबाहु, जिसका अनुभव इंद्रियों से न हो सके अतीन्द्रिय, जो सबको समान रूप से देखता हो समदर्शी, जिसके पार न देखा जा सके अपारदर्शी, जिसका दमन करना कठिन हो दुर्दम्य, उत्तराधिकार में मिली जायदाद रिक्त, मरने की इच्छा मुमूर्षा, युद्ध की इच्छा युयुत्सा, खाने की इच्छा बुभुक्षा, खाने की इच्छा बुभुक्षा, भोजन की इच्छा जिघत्सु, भोजन की इच्छा जिघुत्सु, मोक्ष की इच्छा मुमुक्षा, जीने की इच्छा जिजीविषा, जानने की इच्छा जिज्ञासा, जीतने की इच्छा जिगीषा, तैरने की इच्छा तितीर्षा, जिसके अंदर या पास न पहुंचा जा सके अगम्य, जो किसी व्यक्ति या वस्तु के प्रति आसक्त हो अनुरक्त, जिसकी उपमा न की जा सके अनुपम, जिसका त्याग न किया जा सके अपरिहार्य।
जिसके, जिसकी पहले से कोई आशा न हो, अप्रत्याशित। जिसके लिए कोई बाधा या रोक टोक न हो, अबाध या निर्बाध। जिसके लिए कोई बाधा या रोक टोक न हो, अबा, अबाध या निर्बाध। जैसा या जो पहले घटित नहीं हुआ, अभूतपूर्व। जैसा या जो पहले घटित नहीं हुआ, अभूतपूर्व। जिसका वर्णन न हो सकता हो, अवर्णनीय। जिसका पति परदेश से लौटा हो, आगत पतिका। आगत पतिका दूसरों के सुख के लिए अपने सुखों का त्याग, आत्मोत्सर्ग, दैव अथवा प्रकृति द्वारा होने वाला दुख आदि दैविक, भूतों अर्थात जीवों द्वारा होने वाला अधिभौतिक, आत्मा और ईश्वर से संबंध रखने वाला आध्यात्मिक, धन से संबंध रखने वाला आर्थिक आशा से बहुत अधिक आशातीत, उपचार या ऊपरी दिखावे के रूप में होने वाला औपचारिक, फूल जो अभी खिला ना हो, मुकुल या कली, वह बात जो जनसाधारण से चलती आ रही है। किंवदंती या जो दूसरों से सुना गया हो, किंवदंती वह बात जो जनसाधारण से चलती आ रही है या जो दूसरों से सुना गया हो, किंवदंती जो अपना उद्देश्य सिद्ध सिद्ध होने पर संतुष्ट हो, कृतार्थ। जो अपना उद्देश्य सिद्ध होने पर संतुष्ट हो, कृतार्थ। सुंदर और बड़े बालों वाली स्त्री केसनी, जिसे दूसरों से छिपा कर रखना आवश्यक हो, गोपनीय। जहाँ जाना न जा सके, जहाँ जाया न जा सके, अगम्य। जहाँ जाना कठिन हो, दुर्गम्य। जहाँ आसानी से जाया जा सके, सुगम। जिसे जाना न जा सके, अगम। जिसे कठिन से जाना जा सके, जिसे कठिनाई से जाना जा सके, दुर्गम या दुर्बोध। जो आसानी से जाना जा सके या जो आसान हो, सुगम। जिस पर उपकार किया गया हो, उपकृत। किसी कार्य में दूसरे से आगे बढ़ने की इच्छा, प्रतिस्पर्धा, जो देखने में प्रिय लगता है, प्रियदर्शी। जिसे गाया ना जा सके, अज्ञेय। जिसे कठिनाई से गाया जा सके, दुर्गेय। जो गाया जा सके, गेय। चौड़ा या फाड़ा हुआ विदीर्ण, जो सब में व्याप्त हो, विभु। चाटने योग्य वस्तु लेह। जो वृद्ध होने के कारण जर्जर हो गया हो, जराजीर्ण। तैर कर पार करने की इच्छा रखने वाला तितीर्षु। छुटकारा या त्राण दिलाने वाला त्राता। छुटकारा या त्राण दिलाने वाला त्राता। दुष्ट उद्देश्य से की जाने वाली मंत्रणा या साजिश, दुर्भिसंधि। हाल की ब्याही स्त्री नवोढ़ा नवोढ़ा, जिस पर किसी प्रकार का अंकुश न हो, निरंकुश। पूर्ण रूप से पकाया या पचा हुआ, परिपक्व, भली भांति पोषित या पका पक्का किया हुआ परिपुष्ट, भली भांति पोषित या पक्का किया हुआ को बोलेंगे परिपुष्ट, जो ताजा, जो तौला या मापा जा सके, परिमेय, जो प्रमाण से सिद्ध हो सके प्रमेय, जिसने किसी विषय को पार कर लिया हो पारंगत, जो कहीं लौट जाकर लौट आया हो, जो कहीं जाकर लौट आया हो प्रत्यागत, उत्तर द्वारा खंडन करके कहा हुआ प्रत्युक्त, जो बहुत से विषयों का जानकार हो बहुज्ञ, खाने की इच्छा बुभुक्षा, सूर्योदय से पहले दो घड़ी तक का पवित्र समय ब्रह्म मुहूर्त। ब्रह्म मुहूर्त जो भविष्य में निश्चित रूप से होने को है भवितव्य, मन के किसी ओर प्रवृत्त होने की अवस्था मनोवृत्ति, जिसके हृदय पर चोट पहुँची हो मर्माहत, जिसे मोक्ष की कामना हो मुमुक्षु, असाधारण मेघा या बुद्धि वाला मेधावी, वह धन जो आधिकारिक रूप से राज्य को मिलता है राजस्व, कुछ लाभ पाने की चाह लिप्सा, बचपन एवं जवानी की उम्र के बीच की संधि वह संधि, जो बढ़ रहा हो वर्धमान, कन्या जिसके विवाह कर देने का वचन दे दिया गया हो वागदंता, कन्या का विवाह कर देने का वचन देने की रस्म वागदान, एक से अधिक बातों में से कोई एक विकल्प जिसकी जानकारी बहुत अधिक हो बहुज्ञ अभिज्ञ, दो या दो से अधिक भिन्न तत्वों या जातियों के संसर्ग से उत्पन्न संकर, कुछ खास शर्तों द्वारा कोई कार्य करने कराने का समझौता संविदा, जिसने अभी हाल में बच्चे को जन्म दिया हो संघ प्रसूता, स्त्री जिसने बच्चा जना हो प्रसूता, विष्णु का उपासक वैष्णु, जो दो भिन्न भाषा भाषियों के बीच मध्यस्थता करने वाला द्विभाषिया, सौ वर्षों का समूह शतवर्ष, चोट के बदले चोट प्रतिघात। अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला स्वयं सेवक, गिरा हुआ पतित, हाथी की पीठ पर रखे जाने वाला आसन हौदा, तथाकथित निम्न जात में जन्म लेने वाला अंत्यज, जिस पर हमला न किया गया हो अनाक्रांत, जिस पर हमला न किया गया हो अनाक्रांत। पीढ़ी दर पीढ़ी चला आने वाला अन्वयागत, पीढ़ी दर पीढ़ी चला आने वाला अन्वयागत, मदिरा पीने का प्याला चषक। मदिरा पीने का प्याला चषक, जो सिद्ध या पूरा किया जा सके साध्य, सर्वसाधारण से संबंधित सार्वजनिक, जो एक स्थान से हटाकर दूसरे स्थान पर भेजना हस्तांतरण, जो एक जगह से दूसरी जगह न ले जाया जा सके स्थावर।
मछली जैसी आँखों वाली मीनाक्षी, जो नीचे लिखा गया हो निम्नलिखित, जो केवल फल खाकर रहता हो फलाहारी, जिसे भुलाया न जा सके अविस्मृति, जहाँ पृथ्वी और आकाश मिलते दिखाई पड़े क्षितिज, जिसकी सुनने की शक्ति नष्ट हो गई हो बहरा, जो बीत चुका हो अतीत, जो अभी तक आया ना हो अनागत, मूल्य घटाने की का कार्य अवमूलन, मूल्य घटाने का कार्य अवमूलन, जो पीछे चलता हो अनुगामी या अनुयायी, जिसके सिर पर बाल ना हो गंजा या खलवाट, जिसमें उत्साह ना हो निरुत्साही, जो भवन गिर गया हो खंडहर, जो नीतिवान हो नीतिज्ञ, जिसने उधार लिया हो ऋणी, आकाश में विचरण करने वाला नभचर, बहुत कम बोलने वाला मितभाषी, सरलता से प्राप्त होने वाला सहज या सुलभ, जहाँ तीन नदियों का मिलन हो संगम, जो आदर करने योग्य हो आदरणीय, जिसके समान कोई दूसरा ना हो अद्वितीय, जिसे वेतन न मिलता हो अवेतनिक, जो परायों का हित चाहता हो परोपकारी, जो स्त्री कविता रचती है कवित्री, विष्णु का उपासक वैष्णव, गोद गोद दिया हुआ दत्तक, गोद दिया हुआ दत्तक, जो आँखों से सुनता हो चक्षुश्रवा, जिसका उत्तर नहीं दिया जा सका अनुत्तरित या अनुस्तीर्ण, जिसका उत्तर नहीं दिया जा सका अनुत्तरित या अनिस्तीर्ण, जो कुछ समय के लिए नियुक्त किया गया हो तदर्थ या एतदर्थ। दिशाएँ ही जिसका वस्त्र है दिगंबर, हवन में जलाने वाली लकड़ी समिधा, रंगमंच में पर्दे के पीछे का स्थान नेपथ्य, खाद्य सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में उपयोग के लिए दी जाती है पाथे, किसी छोटे से छोटे काम में त्रुटि ढूंढना छिद्रान्वेषण छिद्रान्वेषण, वह स्थान जहाँ सर्दी गर्मी को नियंत्रित किया गया हो समशीतोष्ण, जीवन के अंश को लेकर लिखा गया प्रबंध खंड काव्य, कंजूसी से धन व्यय करने वाला कृपण, कम व्यय करने वाला कम व्यय या खर्च करने वाला मितव्ययी या अल्पव्ययी, चिकनी या कोमल वस्तु मृषण, चिकनी या कोमल वस्तु को कहते हैं मसण। लुभाया या ललचाया हुआ लुब्ध, लालिमा से युक्त रक्तिम, वह काव्य जिसका अनुभव हो सके रूपक, जिसने बहुत सुनकर ज्ञान पाया हो बहुश्रुत, जो लिखना पढ़ना न जानता हो अनपढ़, अपनी इच्छा से आचरण करने वाला स्वेच्छाचारी, एक माँ के पेट से उत्पन्न सहोदर, जहाँ तक संभव हो यथासंभव, जो लिखना पढ़ना जानता हो साक्षर, जिसका कोई अर्थ न हो व्यर्थ या अर्थहीन, विदेश में वास करने वाला प्रवासी, पैर से लेकर सिर तक आपाद मस्तक, जिसका यश चारों ओर फैल गया हो यशस्वी, जिसके सिर पर चंद्रमा है चंद्रमौली, जिसका आदि व अंत न हो अनंत अनाघंत, दूध दही घृत चीनी मधु मिश्रित वह पदार्थ जो देवताओं और भगवान को स्नान हेतु बनाया जाता है, पंचामृत। जिसके आने की तिथि न हो, अतिथि। ऐसा ग्रहण जिस, जिसमें सूर्य पूरा ढक जाए, खगास या सूर्य ग्रहण जिसकी गहराई नापी न जा सके, अथा। वनस्पति का आहार करने वाला वनस्पतिहारी, हाथी की तरह चलने वाली स्त्री गजगामिनी, नीले रंग का कमल नील कमल, जिसे बाहरी जगत का ज्ञान न हो, कूप मंडूक। किसी बड़े आदमी के निधन की वार्षिक तिथि पूर्ण तिथि पुण्यतिथि। अतिथि की सेवा करने वाला आतिथेय, किसी कार्य के लिए दी जाने वाली आर्थिक सहायता अनुदान, भूत वर्तमान और भविष्य को जानने वाला त्रिकालदर्शी, समान रूप से ठंडा और गर्म समतापी, समान रूप से ठंडा और गर्म समतापी। वह कवि जो तत्, वह कवि जो तत्क्षण कविता कर सके आशु कवि। अपने मत को मारने वाला मतानुयायी, अपने मत को मानने वाला मतानुयायी, जो पूर्व में था पर अभी नहीं है, भूतपूर्व। समय की दृष्टि से अनुकूल, समयानुकूल। किसी रस का उपयोग करना रसास्वादन, अत्यधिक वर्षा होना अतिवृष्टि। किसी कार्य के लिए सहमति देना अनुमति, किसी कार्य के लिए सहमति देना अनुमति। एक दूसरे पर आश्रित होना अन्योन्याश्रित, एक दूसरे पर आश्रित होना अन्योन्याश्रित। बिना घर का अनिकेत, किसी ग्रंथ में अन्य व्यक्ति द्वारा जोड़ा गया भाग क्षेपक। पुरुष एवं स्त्री का जोड़ा दंपति, वह स्त्री जिसकी कोई संतान न हो बांझ। मनोविनोद के लिए सैर करने वाला पर्यटक। प्रश्न या प्रश्नादि के उत्तर की अपेक्षा करने वाला उत्तरापेक्षी, जो आभूषण सिर पर धारण किया जाए शीर्षस्थ। शीघ्र प्रसन्न होने वाला आशुतोष, जिसके समान दूसरा न हो अप्रतिम या अद्वितीय। जो आंखों से सुनता हो चक्षुश्रवा, पेट के बल चलता हो उरग, दूसरों को शिक्षा देने वाला परोपदेशक, धारण करने वाली धारित्री, धारण करने में कठिन दुर्वह, धारण करने में कठिन दुर्वह। किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु, जिसका जन्म छोटी जाति में हुआ हो या नीचे वर्ण में हुआ हो, अंत्यज। अनुशासनात्मक कार्रवाई की प्रक्रिया के फलस्वरूप पद से नीचे उतरना पदावनति। अनुशासनात्मक कार्रवाई की प्रक्रिया के फलस्वरूप पद के नीचे उतरना कहलाता है पदावनति। किसी बात को करने की का निश्चय संकल्प। आयु में बड़ा व्यक्ति ज्येष्ठ, जो सदा दूसरों पर संदेह करता है संकालु। किसी विषय की पूरी छानबीन करना विवेचक। किसी विषय की पूरी छानबीन करना विवेचन। पूछने योग्य पृष्ठ व्यय। आय व्यय के आंकड़ों की जांच करने वाला अंकेक्षक। अवसर के अनुरूप बदल जाने वाला अवसरवादी। जिस स्त्री के पुत्र पति न हो अवीरा। जो अंतिम शूद्र वर्ण में जन्मा हो अंत्यज। जिसका जन्म बाद में हुआ हो छोटा भाई अनुज। जिसका जन्म पहले हुआ हो बड़ा भाई अग्रज। जो सबके अंतःकरण की बात जानने वाला हो अंतर्यामी। पहाड़ का ऊपरी भाग अधित्यका। पहाड़ का ऊपरी भाग अधित्यका। कनिष्ठा और मध्यमा के बीच की उंगली अनामिका।
राजभवन के अंदर महिलाओं का निवास अंतःपुर या रनिवास। जिसका विभाजन न किया गया हो अविभक्त, जिसका विभाजन न किया गया हो अविभक्त। दूसरी माँ की कोख से जन्म लेने वाला अन्योदर। किसी मत या प्रस्ताव का समर्थन करने की इच्छा अनुमोदन। नीचे की ओर मुंह किए हुए अधोमुख। एक व्यक्ति की शासन सत्ता अधिनायकवाद। सीमा का अनुचित उल्लंघन करना अतिक्रमण। जल स्थल दोनों जगह रहने वाला प्राणी उभयचर। जल और स्थल दोनों जगह रहने वाला प्राणी उभयचर। पहाड़ का निचला भाग उपत्यका, पहाड़ का ऊपरी भाग अधित्यका, पहाड़ का निचला भाग उपत्यका। जो किसी नियम का पालन न करे उच्च छंखल। किसी देश या समाज के सार्वजनिक क्षेत्र की घटनाओं, तथ्यों आदि का क्रमबद्ध विवरण इतिहास। प्रायः वर्षा ऋतु में आकाश में दिखाई देने वाले सात रंगों वाले धनुष इंद्रधनुष। अपने को धोखा देने वाला आत्मवंचक, जो आलोचना के योग्य हो आलोच्य, जो अपनी हत्या आप करे आत्मघाती या आत्महंता। अपने जीवन का स्वलिखित इतिहास आत्मकथा। ऋषि निर्मित अथवा कथित आर्ष। किसी शुभ कार्य को विधि विधान और श्रद्धापूर्वक करना अनुष्ठान। जिस भूमि में कुछ उत्पन्न न हो ऊसर। महल का भीतरी भाग अंतःपुर। ज्ञान नेत्र से देखने वाला अंधा व्यक्ति ज्ञान चक्षु। पीछे पीछे चलने वाला अनुगामी। अध्ययन प्राप्त कराने वाला अध्यापक। दीन दुखियों को भोजन देने की व्यवस्था सदाव्रत। वह कन्या जिसके साथ विवाह का वचन दिया गया है वागदंता। कन्या के विवाह की बात किसी से पक्की करना और उसे कन्यादान का वचन देना वागदान। मन में मन के दुर्बल होने या स्थित का भाव। मन के दुर्बल होने या स्थित या भाव। मनोदौर्बल्य। मन के दुर्बल होने या स्थित या भाव को कहते हैं मनोदौर्बल्य। मनोदौर्बल्य। अलग अलग अवयवों को एक में जोड़ना संश्लेषण। संपूर्ण समाज से संबंधित समष्टिमूलक। संपूर्ण समाज से संबंधित समष्टिमूलक। हास्य रस प्रधान कहानी या लेख प्रहसन। जो सूंघने योग्य हो आघेय, जो ढका हुआ हो निरावृत, जो ढका हुआ हो निरावरण या अनावृत या अपरिच्छिन्न, जो ढका हुआ हो निरावरण या अनावृत या अपरिच्छिन्न। मास के किसी पक्ष की ग्यारहवीं तिथि एकादशी। इतिहास से संबंधित ऐतिहासिक। इंद्र का सफेद हाथी ऐरावत। कान के नीचे लटकता हुआ कोमल भाग कर्णपाली। अपने ही कुल का नाश करने वाला व्यक्ति कुलांगार। जिसकी बुद्धि कुशा की नोक के समान तीखी हो कुशाग्र बुद्धि। जिसकी उत्पत्ति स्वाभाविक न हो कृत्रिम। जो केंद्र से हटकर दूर जाता हो केंद्रापसारी। जो केंद्र की ओर उन्मुख होता हो केंद्राभिमुख या केंद्राभिसारी।
जो पथ कांटों या बाद जो पथ कांटों या बाधाओं से भरा हो कंटकाकीर्ण। जो कला जानता है या कला की रचना करता है, कलाविद या कलाकार। स्वार्थवश किसी का गुणगान या चापलूसी करने वाला चाटुकार। सौर पृथ्वी का राजा चक्रवर्ती, सौर पृथ्वी का राजा चक्रवर्ती। गृह बसाकर रहने वाला गृहस्थ। प्राचीन आदर्श के अनुकूल चलने वाला या जो लकीर का फकीर उसे कहते हैं गतानुगतिक। प्राचीन आदर्श के अनुकूल चलने वाला या जो लकीर का फकीर उसे कहते हैं गतानुगतिक। जिसकी गिवा शंख की तरह हो कातबुगवा, जिसकी गिवा शंख की तरह हो, हो उसे कातबु गिवा कहते हैं। जिसकी गर्दन कबूतर की तरह हो कपोत गिवा। जमी हुई गाढ़ी चीज की मोटी तह को थक्का कहते हैं। विवाद या गुटबाजी से अलग रहने वाला तटस्थ। चारों ओर जल से घिरा हुआ भूभाग टापू। सिक्के ढालने का कारखाना टकसाल। जो जन्म से ही अंधा है जन्मांध। चारों ओर की सीमा चौहद्दी। जिसके पेट में माँ ने रस्सी बाँध दी थी दामोदर। जिसके पेट में माँ ने रस्सी बाँध दी थी कृष्ण क्या होगा दामोदर। जिसके पेट में माँ ने रस्सी बाँध दी थी दामोदर। जो वस्तु दूसरे के यहाँ रखी हो धरोहर। मछली पकड़ने वाली जाति घी धीवर धीवर। बालुकामय प्रदेश के बीच पाए जाने वाले हरे भाग नखलिस्तान। जिसको कोई आश्रय ना हो निराश्रय। निर्वाचन में अपना मत देने वाला निर्वाचक। हाल ही में उत्पन्न हुआ बालक नवजात। पशुओं का सा या पशुओं के आचरण जैसा पार्श्विक। पशुओं का सा या पशुओं के आचरण जैसा पार्श्विक। किसी टूटी फूटी वस्तु का फिर से निर्माण पुनर्निर्माण। किसी स्थल से परिवर्तित होकर आई हुई ध्वनि प्रतिध्वनि। जिसकी परीक्षा ली जा चुकी हो परीक्षित। दीवार पर बने हुए चित्र भित्ति चित्र। जो बुद्ध द्वारा जाना जा सके, जो बुद्धि द्वारा जाना जा सके बौद्धगम्य। जिसका उल्लंघन करना कठिन हो दुर्तय। आधी रात का समय निशीथ। बारह से सोलह वर्ष आयु की नायिका को किशोरी कहते हैं। अन्य माता से उत्पन्न हुआ अन्योदर। जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों अपत या पर्ण। जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों अपत या अपर्णा। जिस पुरुष की पत्नी साथ नहीं है विपत्निक। जो कुछ जानने की इच्छा रखता हो जिज्ञासु। जो इच्छा रहित हो निष्पह निष्पह। किसी किसी की सहायता करने वाला सहायक, किसी की सहायता करने वाला सहायक। जिसको किसी बात की खबर न हो बेखबर, वापस बुलाया हुआ प्रत्याहूत। जहाँ नाटक खेला जाता है वो रंगमंच। राजा के द्वारा संचालित शासन राजतंत्र। युग का निर्माण करने वाला युग निर्माता, यज्ञ यज्ञ करने और कराने वाला व्यक्ति याज्ञिक। अपने युग का बहुत बड़ा व्यक्ति युग पुरुष। मेघ के सामने जो गरजता हो मेघनाद।
मेघ के समान जो गरजता हो मेघनाद। मेघनाद। बलु बलुमामय प्रदेश, मरुस्थल। बलुमामय प्रदेश को कहते हैं मरुस्थल। राजा के समान अभिषेक की हुई रानी महिषी। मन को मोह लेने वाला मनमोहक, मन को हर लेने वाला मनोहर, जिस आकृति में छह कोण हो षटकोण। सौ वर्ष की अवधि या समय, शताब्दी। किसी विषय की विशेष जानकारी रखने वाला विशेषज्ञ, किसी विषय की विशेष जानकारी रखने वाला विशेषज्ञ। अनुचित यौन संबंध रखने वाला व्यभिचारी, जो कोई जवाब न दे सके लाजवाब। रघु के वंश का राघव, रघु के वंश का राघव, जिसकी सूचना राजपत्र या गजट में दी गई हो, राजपत्रित। जो संसार का संहार करता हो संहारक। चंद्रमास के किसी पक्ष की सातवीं तिथि सप्तमी, जिसका समर्थन किया गया हो सब समर्थित, जिसका समर्थन किया गया हो समर्थित। अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला स्वयं सेवक। अपने साथ कार्य करने, करने वाला व्यक्ति सहयोगी, अपने साथ कार्य करने वाला व्यक्ति सहयोगी। अलग अलग अवयवों को एक में जोड़ना संश्लेषण। वह स्थान जहाँ स्थायी महत्व की वस्तुओं का संग्रह हो संग्रहालय। अगहन और पूस में पड़ने वाली ऋतु हेमंत। क्षण भर में नष्ट होने वाला क्षण भंगुर। तीनों फलों आंवला, हर्रा, बहेड़ा का मिश्रण त्रिफला। तीनों लोकों आकाश, पृथ्वी, पाताल का संगम त्रिलोक। शीत, मंद और सुगंध वायु त्रिविध वायु। हर महीने, हर तीसरे महीने होने वाला त्रैमासिक। जो जानने योग्य हो ज्ञातव्य। जिस, जिसे वाणी व्यक्त न कर सके अवर्णनीय। जिसका जवाब न दिया गया हो अनिस्त्रीण। जिसका कोई उपाय न हो अन्योन्पाय। जिसका अहंकार चूर्ण हो गया हो आंतर्गर्व। जिसका अहंकार चूर्ण हो गया हो आंतर्गर्व गर्व आंतर्गर्व। जो अपने वीर को न गिरने दे ऊर्ध्व रेता ऊर्ध्व रेता। जिसमें गीत अधिक हो वह नाटक गीत रूपक। थोड़ा नपा तुला भोजन करने वाला मिताहारी। थोड़ा नपा तुला खर्च करने वाला मितव्ययी। तो ये था पूरा वाक्यांश के लिए एक शब्द।